Hello friends, मेरा नाम है shubham और आप देख रहे हैं Indorii in Australia. Friends, सबसे पहले आप सभी लोगों को thank you क्योंकि मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर हो चुके हैं। बस इसी तरह आप मुझे सपोर्ट करते रहें, मेरे वीडियो लाइक शेयर करते रहें ताकि मेरे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बने और मैं आपके लिए Australia के बारे में, Adelaide के बारे में काफ़ी सारी वीडियो और इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहूँ। तो फ्रेंड, आज जो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ वो टॉपिक है friends cost of living in Adelaide in 2020। Friend, इस पर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, बट ये थोड़ा सा अपडेट करके बना रहा हूं क्योंकि फ्रेंड अभी काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं और मैं चाहता हूं कि जो भी न्यू स्टूडेंट आ, आ रहे हैं उनको लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेशन के बारे में पता हो। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको पूरा कॉस्ट एग्जैक्ट बताने वाला हूं कि कितना मिनिमम आपको लगेगा। और फ्रेंड, वो जो स्टूडेंट भी अभी Adelaide आने वाले हैं वो थोड़ा प्रिपेयर्ड होके आए, कुछ इसमें पॉइंट्स बताने वाला हूं जो उनको काफ़ी हेल्प करेंगे। और जो भी आपके दोस्त या आपके कोई भी रिलेटिव Adelaide आने वाले हैं तो ये वीडियो उनको जरूर शेयर कर दें ताकि उनको भी थोड़ा रियलिटी के बारे में पता चल सके और वो पूरा प्रिपेयर्ड होके आए। तो ये वीडियो स्किप ना करें। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ਹੋ ਭੰਗ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਏ ਇਲੀਗਲ ਕਹਿੰਦੀ ਆ। ਅੱਖ ਲਾਲ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਤਾਂ ਅੱਖ ਲਾਲ ਰਹਿੰਦੀ ਆ।
सो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि एज ए स्टूडेंट जो सबसे बड़ा खर्चा होता है वो होता है घर का, मतलब रेंट का, तो अकोमोडेशन का। तो फ्रेंड, मैं आपको बता दूं Adelaide में अभी पिछले कुछ एक डेढ़ साल में रेंट बढ़ने लगा है काफ़ी। जब मैं आया था यहाँ पर डेढ़ साल पहले तो रेंट काफ़ी कम था, बट अब मेरे देखते देखते रेंट काफ़ी इंक्रीज हो गया है। तो फ्रेंड, आप समझ लें कि अगर आप सिटी में रहे, आउटर सबर्ब में या कहीं भी रहे, जो मिनिमम आपका स्टार्ट होता है रेंट वो होता है 120 से स्टार्ट होता है। पहले यही आपको 80, 85, 90 तक में मिल जाता था कहीं ना कहीं आउटर सबर्ब या सबर्ब में। बट आप अगर आप सबर्ब, आउटर सबर्ब में भी ढूंढने जाएंगे तो आपको 120 से स्टार्टिंग रूम मिलेगा, इससे सस्ता आपको नहीं मिलेगा। तो आपका जो मंथली एक्सपेंसेस होता है अगर आप अकोमोडेशन का देखें तो वो होता है अप्रॉक्स 500 से 600। डिपेंड करता है आप सिटी में रहते हैं तो और थोड़ा बढ़ जाएगा, आउटर सबर्ब में रहते हैं तो थोड़ा सिटी से कम रहेगा। तो आपके, अ, जो भी आप जहां पर भी अकोमोडेशन देखते हैं उसके अकॉर्डिंग आप फिर भी एक मिनिमम मान लें कि 500 से 600 आपका मिनिमम अकोमोडेशन रहेगा Adelaide में 2020 में। और ये जो इफेक्ट खत्म होगा कोरोना इसके बाद। फ्रेंड, उसके बाद हम बात करें तो जो सेकंड थिंग होती है वो है फूड। तो फ्रेंड, मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप, अ, इंडिया से आ रहे हैं या पाकिस्तान या बांग्लादेश या नेपाल, तो आप ऐसी चीज़ें सीख कर आए जो आप जल्दी से जल्दी बना सकें और आप खुद ही घर पर खाना बनाना सीख कर आए। क्योंकि अगर आप खुद खाना, अ, खाना घर पे बनाते हैं तो आप काफ़ी पैसे बचा सकते हैं। क्योंकि अगर आप एक मील भी बाहर खाने जाते हैं तो वो 10 से 12 डॉलर 15 डॉलर की पड़ती है।
तो आपके इतने पैसे सेव हो जाएँगे, क्योंकि ग्रोसरी जो है आपका पर मंथ अप्रॉक्स 150 से 200 है। तो अगर आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर आते हैं तो बहुत आपको इजी होगा। अगर आप यहाँ पर बना के खाएँगे या आप वर्क पे जा रहे हैं तो बना कर ले जाएँ, या वर्क से आ रहे हैं तो आप इजीली बना के फटाफट खा सकें। क्योंकि फ्रेंड एज ए स्टूडेंट आपको काफ़ी पैसा सेव करना है, किसी को फीस के लिए करना है, किसी को थोड़े पैसे सेव करना है, तो अगर आप बाहर ऐसे मील खाते रहेंगे दस दस बारह बारह डॉलर की, तो आपके काफ़ी पैसे खर्च होने वाले हैं। तो आप कुकिंग सीख कर आए तो अब ग्रोसरी का अगर हम मान ले तो 150 से 200 है। उसके बाद फ्रेंड थर्ड पॉइंट मैं आपको बता दूँ ट्रैवलिंग का। तो फ्रेंड सबसे बेसिक जो स्टूडेंट यहाँ यूज करते हैं वो है मेट्रो, ट्रैम्प और बस। फ्रेंड इसका एक कार्ड बनता है, मेट्रो कार्ड मैं अपने पहले वाले वीडियोज में बता चुका हूँ, तो आप जाके देख सकते हैं। तो आप मेट्रो कार्ड किसी भी स्टोर से आप सिटी में जाएँगे तो आपको एक मेट्रो कार्ड मिल जाएगा। आप उसको फिफ्टी फिफ्टी डॉलर में ट्वेंटी एट डे पास बनवा सकते हैं। तो आप इजीली बस में, ट्रैम्प में और मेट्रो में सफ़र कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। आप उसी से कॉलेज जाए और उसी का से आ जाए तो आपको बहुत ईजी होगा। स्टार्टिंग में आप कार बाय ना करें क्योंकि आपको काफ़ी एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव पड़ सकता है, क्योंकि जब तक आपके पास कोई काम ना हो और बिना मतलब के आप कार रखेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन चार्ज और बाकी सारी चीज़ें भी देना पड़ेगी। तो बेस्ट तरीका है ट्रांसपोर्टेशन का कि आप वो एक मेट्रोमेट कार्ड बनवा लें और उससे इजीली ट्रेवल करें तो काफ़ी अच्छा होगा। उसके बाद फ्रेंड बात करें जो फोर्थ नंबर पे आता है वो आता है आपका मोबाइल बिल। तो फ्रेंड ये डिपेंड करता है मोबाइल बिल कि आपका यूजेस कितना है, किसी का नेट का ज़्यादा है, किसी का कॉलिंग का ज़्यादा है। तो मिनिमम अगर मान लें तो थर्टी डॉलर से स्टार्ट होता है, ट्वेंटी थर्टी डॉलर से, और sixty sixty five seventy dollar तक जाता है। तो मिनिमम अगर हम मान लें तो वो फिफ्टी डॉलर आप मान सकते हैं मोबाइल बिल। तो फ्रेंड अगर मैं आपको ओवरऑल बता दूं तो अगर हम कैलकुलेट करें तो आपका जो अकोमोडेशन है वो आप सिक्स हंड्रेड मान लें, उसके बाद आप फूड मान लें टू हंड्रेड, उसके बाद आप मेट्रो का कार्ड और मोबाइल का हंड्रेड फिफ्टी फिफ्टी मान लें, तो फ्रेंड ये अप्रॉक्स आपका बनता है नाइन हंड्रेड। तो जो स्टूडेंट भी Adelaide आने वाले हैं तो उनको मैं बता दूं कि ये मिनिमम है। तो मिनिमम आपका जो खर्चा होने वाला है वो 900 डॉलर पर मंथ होने वाला है। इसमें आपको इसमें कम तो नहीं होगा, बट डिपेंड करता है, अगर आपको शेयरिंग में अकोमोडेशन लेते हैं तो थोड़ा कम होगा, बट ये एक मिनिमम रेट है कि आपको 700 से लेकर 900 डॉलर मिनिमम आपका खर्चा है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो लोग अभी Adelaide आने वाले हैं कोरोना इफेक्ट के बाद, जो भी इंटेक में आने वाले हैं, तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि कम से कम वो तीन महीने तक का अपना पूरा एक महीने का एक्सपेंसेस लेकर आए। मतलब कि अगर आप नाइन हंड्रेड अपना एक्सपेंसेस मान रहे हैं तो तीन महीने से तीन महीने के हिसाब से आप at least twenty seven twenty five to seven twenty seven hundred dollars अपने पास सेव करके लाए। क्योंकि फ्रेंड आते ही जो लोग यहाँ सोच रहे हैं कि हमें जॉब मिल जाएगी और हम स्टार्ट कर देंगे अपना एक्सपेंसेस निकालना, तो फ्रेंड बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है अभी।
क्योंकि जैसे ही कोरोना इफ़ेक्ट हटेगा, वैसे ही सारे ऑस्ट्रेलियंस जॉब के लिए टूट पड़ेंगे। ऑस्ट्रेलियंस को पहला प्रेफरेंस मिलेगा, उसके बाद पीआर को मिलेगा, स्टूडेंट्स को भी मिलेगा। तो फ्रेंड जो ऑलरेडी स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं, उनके काफ़ी सारे कॉन्टेक्ट हैं तो उन्हें पता है कहाँ का जॉब अप्लाई करना है और कैसे कैसे जॉब लेना है, या जो लोग पहले भी जॉब कर रहे थे उनको चांसेस ज़्यादा होंगे। एज अ न्यू स्टूडेंट आप आएँगे, आप सर्च करेंगे, मैं ये नहीं बोल रहा आपको जॉब नहीं मिलेगी, बट आप सर्च करने में जितना टाइम खराब करेंगे इतनी देर में उन लोगों की जॉब स्टार्ट हो जाएगी और आपको सर्च करने में जो जॉब में थोड़ा टाइम लग सकता है। और अभी Adelaide के हालात कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं है जॉब्स के मामले में, तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा कि एटलीस्ट थ्री मंथ का आप एक्सपेंसेस लेकर आए, क्योंकि फ्रेंड आपको हर कोई यही बोलेगा कि जॉब मिल जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, आप एक्सपेंसेस निकाल लोगे, बट आप एक सेफर साइड लेकर आओ, क्योंकि मैं आपको रियलिटी बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी टफ हो गया है यहाँ पर। बहुत से स्टूडेंट होते हैं जिनको आती एक दिन में भी जॉब मिल जाती, दो दिन में भी मिल जाती है, चार दिन में भी मिल जाती, बट ऐसे भी बहुत से स्टूडेंट मैंने देखे हैं जिनको चार चार महीने जॉब नहीं मिलती है। तो आप डीमोटिवेट ना हो, बट आपसे इतना है रिक्वेस्ट कि आप एटलीस्ट तीन महीने का एक्सपेंसेस लेकर आए, ताकि आप अपने आप को अच्छी से मैनेज कर सकें, आप अच्छी से फूड खा सकें और अकोमोडेशन में प्रॉपर रह सकें और आप अच्छी से जॉब सर्च कर सकें। तो फ्रेंड ओवरऑल इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़ें बताने की कोशिश करी है। इस वीडियो को फ्रेंड लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को subscribe करवाएं। अगर कुछ और आपको जानना है तो मुझे आप कमेंट कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा Instagram आईडी नीचे दिया गया है और मैं इसी टाइप की कुछ अपडेशन वीडियोस लाता रहूँगा और काफ़ी सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मेरे आने वाले हैं, तो वो वीडियो देखें, आपको Adelaide के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और साथ ही Australia के बारे में भी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए राम राम।